Yeah, yeah, yeah.
एक यूज़र ने रिक्वेस्ट किया है कि इंग्लिश वर्ड मीनिंग का क्विज़ बनाने का ट्यूटोरियल। वर्ड मीनिंग का क्विज़ बनाने के लिए हम सीखते हैं कि Scratch में कैसे एक मल्टीपल चॉइस का क्विज़ बनता है। तो पहले मैं डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूँ कि ये क्विज़ चलेगा कैसे।
Hello and welcome. Ready to play?
तो ये कोई क्वेश्चन पूछेगा जैसे कि synonym of the word quarantine is and फिर चार चॉइसेस होंगी और आप यूज़र को सिलेक्ट करना होगा। ये क्वेश्चन किसी भी किस्म का हो सकता है, वर्ड मीनिंग भी हो सकता है। तो अगर यूज़र ने ठीक सिलेक्ट किया तो ये Feedback मिलेगा और स्कोर टेन से बढ़ जाएगा।
That's correct. Well done.
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा और अगर नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर गलत दिया
No. That is incorrect.
और स्कोर नेगेटिव मार्किंग है, माइनस फाइव से कम हो जाएगा। और फिर तीसरा क्वेश्चन आएगा और उसका जो भी आंसर है।
That's correct. Well done.
तो पिछले वीडियो में हमने एक सिंपल क्विज बनाया था, इस वीडियो में हम एक multiple-choice quiz बनाना सीखते हैं। बाय एंड लार्ज जो कोडिंग है हमारी वो सिमिलर टू जो सिंपल क्विज में थी वैसी रहेगी, बट कुछ चीज़ें चेंज होंगी। तो मैं सबसे पहले तो एक स्प्राइट ऐड कर रहा हूँ। ये जो स्प्राइट है ये हमारी क्विज मास्टर होगी। हम सबसे पहले क्वेश्चंस ऐड करते हैं। तो ये एग्जैक्टली वैसे ही है जैसे हमने सिंपल क्विज में किए थे कि हम वेरिएबल्स में जाके कह रहे हैं मेक अ लिस्ट और हम एक लिस्ट क्रिएट कर रहे हैं जो हमारी क्वेश्चंस की लिस्ट है, और उसी के साथ साथ हम एक और लिस्ट बनाएंगे जो हमारी आंसर की लिस्ट होगी। तो सबसे पहले जब हम जो भी हम क्वेश्चन पूछना चाहते हैं वो हम ऐड कर रहे हैं, तो हम कह रहे हैं add something to the question list, और हम यहाँ पे पूछ सकते हैं for example what is the meaning of the word quarantine. इसी तरीके से हम इसको डुप्लीकेट करके एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं, what is the meaning of the word let's say pandemic, क्योंकि आजकल कोविड इतना चल रहा है तो हम कोविड के ऊपर क्विज बना सकते हैं। अब इसमें जो हमने पिछली बार किया था, हमने पिछली बार ये किया था सिंपल क्विज में कि हमने बोला था कि add answer to the answer list, तो पहले का जो भी मीनिंग है वो हम यहाँ पे पूछ सकते थे, बट हम यहाँ multiple-choice quiz बना रहे हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि हम बैकड्रॉप में जाएंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है what is the meaning of the word quarantine. तो हम बैकड्रॉप में जाकर, बैकड्रॉप की कॉस्ट्यूम्स में जाके हम एक नई कॉस्ट्यूम ऐड कर रहे हैं और हम इसको पेंट करेंगे। और हम ये जो है ये हमारा क्वेश्चन वन है और इसके हम डिफरेंट ऑप्शंस देते हैं।
तो हमने ये आ, कुछ ऑप्शंस यूज़र को दे दी हैं ए बी सी डी करके और इसमें से आ, जो है correct answer is C strict isolation और जो ए बी और डी हैं वो यूँ ही रैंडम आंसर्स हैं। सो सेकंड हमारा क्वेश्चन था what is the meaning of the word pandemic तो हम इसके लिए भी एक इसी तरीके से बैकड्रॉप क्रिएट करेंगे और हम ए बी सी डी के यहाँ पे चार डिफरेंट ऑप्शंस देंगे, एक करेक्ट और तीन इनकरेक्ट। तो ये हमने अपने क्वेश्चन टू के आंसर्स दे दिए हैं और इसमें जो राइट आंसर है वो है B very wide spread disease. तो अब हम वापस कोड में जाकर तो हम यहाँ पे आंसर में पहला करेक्ट आंसर कह रहे हैं सी है, ऑप्शन सी, और हम दूसरा कह रहे हैं है ऑप्शन बी। तो हमारी ये जो है क्वेश्चन लिस्ट और आंसर लिस्ट करेक्ट जो है वो पॉपुलेट हो गई है दो क्वेश्चंस के साथ। और हम यहाँ पे कह रहे हैं कि जब ग्रीन फ्लैग प्रेस हो तब, क्योंकि कई बार क्या होता है कि अगर एक गलती से दब जाए तो ये डुप्लीकेशन ऐड हो जाती है, तो इसको प्रिवेंट करने के लिए हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं वेरिएबल्स यहाँ पे जाके कि सबसे पहले तो जब ग्रीन फ्लैग प्रेस होगा तो delete all of the answer list and delete all of the question list, ताकि सब कुछ डिलीट हो जाए, ये क्लियर हो जाए और उसके बाद जो हम एग्जैक्टली हम जो ऐड करना चाहते हैं वो ऐड हो। तो अगर अब मैं ग्रीन फ्लैग क्लिक करता हूँ तब हम देख रहे हैं कि ये जो हमारी लिस्ट थी ये दोनों करेक्टली पॉपुलेट हुई हैं। तो अब हम जैसे हम लास्ट टाइम कर रहे थे वही इनिशियली हम कहना चाहते हैं कि हम कह रहे हैं कि जो हमा, हमारा ये जो क्विज मास्टर है ये पूछेगी कि फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन। तो इसके लिए हम कह रहे हैं कि लुक्स में जाके कि से, और हम क्वेश्चन लिस्ट से उठा रहे हैं, तो इसके लिए हम यहाँ पे आके कह रहे हैं say item one of the question list. तो अगर मैं क्लिक करूँगा तो ये जो राइट क्वेश्चन है हमारा पहला ये आ जाएगा, what is the meaning of the word quarantine. पर हम ये चाहते हैं कि पहले ये नंबर वन क्वेश्चन पूछे लिस्ट में, फिर क्वेश्चन टू पूछे, फिर अगर हम लिस्ट में और ऐड करते हैं तो उस हिसाब से उतने ही ये रिपीट हो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि हम एक, जैसे हमने लास्ट टाइम किया था, हम दो वेरिएबल्स बनाएंगे। एक वेरिएबल हम कह रहे हैं, एक वेरिएबल है क्वेश्चन नंबर का और एक वेरिएबल है आंसर नंबर का, ताकि हम लिस्ट से करेक्ट जो आइटम है वो उठा पाएँ। तो हम यहाँ पर कह रहे हैं एग्जैक्टली लाइक लास्ट टाइम कि set the answer number to first item in the list, और हम कह रहे हैं set the question number to the first item on the list. और हम यहाँ कह रहे हैं कि से नॉट नंबर वन बट जो भी क्वेश्चन नंबर नाम के वेरिएबल की जो भी वैल्यू है वो। और जब जैसा हमने किया था पहले कि हम जब लूप रिपीट करेंगे तो हम इसको बढ़ा देंगे, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन होगा, फिर इस क्वेश्चन नंबर वेरिएबल की वैल्यू एक से बढ़ा देंगे तो लिस्ट से सेकंड क्वेश्चन पिक होगा एंड सो फोर्थ। तो अब हम क्या चाहते हैं कि जो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया what is the meaning of the word quarantine, और ये ऑप्शन आ गई। अब हम यूज़र को ये चार बटन देना चाहते हैं और हम कहेंगे यूज़र को कि उनमें से जो भी यूज़र क्लिक करेगा वो हम आंसर इस पे बेस्ड होगा कि हमने ऑप्शंस क्या दी हैं। तो इसके लिए हम स्प्राइट्स में जाके बटन की एक स्प्राइट ऐड कर देते हैं। तो इस तरीके से हमने ऑप्शन जो हमने देनी थी multiple-choice quiz बनाने के लिए, तो ये ऑप्शन ए है और इसी को मैं अब तीन बार डुप्लीकेट करके बी, सी और डी ऑप्शन दे देता हूँ। तो ये हमारे चार बटन तैयार हो गए हैं, हम इनको अलाइन कर देते हैं। तो ये बटन जो है ये 150 वाई पर है, ताकि ये सीधे अलाइन हो, इसलिए वाई की वैल्यू देख रहा हूँ मैं। बी बी माइनस वन फिफ्टी पर है, सी बी माइनस वन फिफ्टी और तो इस तरीके से हमारे क्वेश्चन हो गया, चार ऑप्शंस हो गई और यूज़र को हम सिलेक्ट करने के लिए चार बटन दे रहे हैं। तो अब हम इन बटन्स की प्रोग्रामिंग करते हैं। हम कह रहे हैं कि अगर ये स्प्राइट क्लिक होगा, ए जो ऑप्शन का स्प्राइट है वो क्लिक होगा, तब हम इवेंट्स में जाके कह रहे हैं कि when this sprite is clicked, तो हमारे को ट्रैप, हमको देखना है कि यूज़र ने क्या ऑप्शन चूज करी थी ए बी सी डी में से। तो हम इसके लिए फिर एक और वेरिएबल बनाते हैं कि यूज़र का आंसर क्या था। तो मैं यूज़र आंसर नाम का एक वेरिएबल बना रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि अगर ए वाली मैं ए पर हूँ, सॉरी डी पर हूँ, तो अगर मैं डी स्प्राइट पर हूँ और मैं कह रहा हूँ when this sprite is clicked set the user answer नाम का जो वेरिएबल है, set the value of that variable to D. और इसी को मैं बाकी तीनों स्प्राइट्स में भी कॉपी कर देता हूँ। और अब हम क्या कह रहे हैं कि अगर ए होगा, when A sprite is clicked set the user answer नाम के वेरिएबल की वैल्यू ए कर दो, बी हो तो बी कर दो, सी हो तो सी कर दो और डी हो तो डी कर दो। तो हमारे को अब जब स्प्राइट क्लिक होगा तब ए बी सी डी में से यूज़र ने क्या क्लिक किया ये हमारे को पता चल जाएगा यूज़र आंसर नाम के वेरिएबल की वैल्यू देखकर। तो अब अगर हम वापस देखते हैं तो हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि क्वेश्चन पूछ लिया गया था, अब हम चेक करना चाहते हैं कि यूज़र ने आंसर क्या दिया। अब ये पता करने के लिए कि यूज़र ने क्या कब क्लिक किया, इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक है Scratch में। तो उसमें हम क्या कह रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि set the जो यूज़र आंसर नाम का वेरिएबल है उसकी वैल्यू को, तो उसकी वैल्यू जो है उसको हम कह रहे हैं कि सेट इट निल वैल्यू। तो यहाँ पर ये निल वैल्यू हो गई है। और अब हम ये पता करना चाहते हैं कि जब यूज़र ने क्लिक किया होगा तो जब वो क्लिक करेगा तो इसकी वैल्यू अपने आप चेंज हो रही है। यूज़र यहाँ पे यूज़र आंसर नाम का जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू ए हो गई, मैं बी क्लिक कर रहा हूँ तो बी हो गई, सी तो सी, डी तो डी। पर हम यहाँ पर पता करना चाहते हैं कि यूज़र ने क्लिक कब किया। तो इसके लिए हम सबसे पहले इसकी जो यूज़र आंसर नाम की वेरिएबल है इसकी वैल्यू निल कर देते हैं और उसके बाद हम कह रहे हैं कि हम यहाँ पर कंट्रोल में जाके कह रहे हैं कि वेट अनटिल ऑपरेटर में जाके हम कह रहे हैं कि जो इस वेरिएबल की लेंथ है वो अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है तब that means कि इसकी वैल्यू क्योंकि निल थी, हमने यहाँ पे निल सेटअप कर दी थी, तो जैसे ही यूज़र कुछ क्लिक करेगा उसकी वैल्यू will be anything, मतलब length of that variable will be anything more than zero. तो हम ये डिटरमिन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि wait until length of the this variable called user answer is greater than zero. तो इस लॉजिक से हमें पता चल जाएगा कि जब यूज़र ने जब भी क्लिक किया है ये हमें पता चल जाएगा। तो इसके बाद हम कह रहे हैं कि सेम एज हम जो लास्ट टाइम कर रहे थे कि हम चेक कर रहे हैं कि यूज़र का जो आंसर है वो ठीक आंसर है कि नहीं है। तो उसके लिए हम करते हैं कि कंडीशनल स्टेटमेंट में जाके इफ़, एक if then else का स्टेटमेंट ला रहे हैं कि if, if the user answer, operator में एक इक्वालिटी का हम ला रहे हैं operator, if the user answer is equal to, और हम इस आंसर वाली लिस्ट से चेक कर रहे हैं और आंसर वाली लिस्ट को हम कि कौन सा आइटम नंबर वन है कि आइटम नंबर टू है इस, इस लिस्ट में, इसके लिए हमने एक और जो वेरिएबल क्रिएट किया था हम वो देख रहे हैं कि आंसर नंबर नाम का वेरिएबल, कि इफ द यूज़र आंसर, यानी जो भी यूज़र ने ए बी सी डी में से चेक, अ, क्लिक किया है, अगर वो आंसर फर्स्ट क्वेश्चन का जो था, तो आइटम नंबर इस वक्त आंसर नंबर की जो, जो, अ, जो वैल्यू है उसको हम एक्चुअली यहाँ पे हमने बोला था, तो ये दोनों की वन वन है, that means कि first question of the question list और उसका answer is first answer in the answer list. So that is what we are checking here.
और अगर ये है तो if it is true that means answer correct है, तब हम कुछ भी कह सकते हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि say that's correct for two seconds और अगर नहीं, अगर वो इनकरेक्ट है तो हम कह सकते हैं that's that is not the right answer. और फिर हम क्या कह रहे हैं कि अब फर्स्ट क्वेश्चन हो गया है तो अब हम ये जो दोनों जो हमारे वेरिएबल्स थे क्वेश्चन नंबर और आंसर नंबर जो कि उस इस लिस्ट को ट्रैक कर रहे हैं, हम उनको दोनों को एक एक से बढ़ा रहे हैं। तो हम कह रहे हैं कि change the question number, change the question number by one and change the answer number by one. और उसके बाद हम कह रहे हैं कि ये जो पूरा लूप है ये कितनी बार रिपीट हो, जितनी भी आइटम्स इस हमारी क्वेश्चन लिस्ट में जितने भी आइटम हैं उतनी बार रिपीट हो। क्योंकि अभी तो हम कह सकते थे रिपीट टू टाइम्स because हमें पता है कि दो क्वेश्चन हैं, बट मान लिया जाए आप इसमें फिर और क्वेश्चंस ऐड करते हैं अपने क्विज में, तो रादर दैन कि हम इसको बार बार कोड को चेंज करें, हम उसका लॉजिक जो है वही ठीक से कर देते हैं। तो इसके लिए फिर हम कंट्रोल में जाके कह रहे हैं कि repeat this whole loop length of the question list, की क्वेश्चन लिस्ट के जितनी भी लेंथ है उतनी बार इसको रिपीट करते रहना। और अगर आप इसमें भी आप स्कोरिंग डालना चाहते हो तो इसमें हम स्कोरिंग डालने के लिए फिर एक और नया वेरिएबल बना देते हैं कॉल्ड स्कोर। हम कहते हैं कि जब गेम शुरू होगा तो जो स्कोर की वैल्यू है, स्कोर नाम के वेरिएबल की वैल्यू जो है वो ज़ीरो कर दो ताकि गेम रीसेट हो जाए। और उसके बाद हम कह रहे हैं कि अगर यूज़र ने करेक्ट आंसर दिया तो चेंज स्कोर बाय टेन, और हम नेगेटिव मार्किंग भी डाल सकते हैं। तो हम कह रहे हैं कि अगर आंसर गलत दिया तो change score by minus five. और फिर हम ये सारे वेरिएबल्स हाइड कर देते हैं, केवल स्कोर का वेरिएबल रखते हैं। हम स्कोर की फंक्शनैलिटी टेस्ट करते हैं, तो हमने ग्रीन फ्लैग, तो what is the meaning of the word quarantine, हमने कहा कि राइट आंसर is सी, तो स्कोर हमारा टेन हो गया। अब हमारा क्वेश्चन तो नेक्स्ट चला गया, बट जो हमारा जो ऑप्शंस थी आंसर की वो स्क्रीन नहीं बदला। तो ये करने के लिए हम क्या कह रहे हैं, हम हमें क्या करना पड़ेगा कि हम यहाँ पे जाके कह रहे हैं कि जब गेम शुरू हो रहा है, यानी ग्रीन फ्लैग से प्रेस करते हुए हम यहाँ पर आ रहे हैं, तो हम कह रहे हैं कि switch the backdrop to question one, और उसके बाद हम कह रहे हैं कि जब क्वेश्चन वन फर्स्ट लूप यहाँ पे रिपीट हो जाए तब हम कह रहे हैं कि go to the next backdrop.
अब अगर मैं टेस्ट करता हूँ अपना पूरा गेम तो हमारा स्कोर रीसेट हो गया। क्वेश्चन फ़र्स्ट आया कि what is the meaning of the word quarantine मैंने आंसर दिया सी दैट्स करेक्ट स्कोर बढ़ गया टेन से और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ गया what is the meaning of the word pandemic और हमारे ऑप्शंस भी जो हैं, वो भी ठीक हो गई हैं। और इसका करेक्ट आंसर इज़ बी तो दैट्स करेक्ट और हमारा स्कोर ठीक चल रहा है। हम एक बार रॉन्ग आंसर दे के टेस्ट कर लेते हैं कि ए तो that is not the right answer और माइनस फाइव हो गया स्कोर और अगर मैं फिर से ए कह देता हूँ तो फिर से हो गया कि that is not the right answer और स्कोर हो गया माइनस टेन। अब अगर आपको इसमें और क्वेश्चंस ऐड करने हैं तो आपको यहाँ पर बेसिकली इस लिस्ट में आप कोई नया आइटम ऐड कर दोगे। तो हम यहाँ पे एक क्वेश्चन और ऐड कर देते हैं what is the meaning of the word let's say क्योंकि हम कोविड से रिलेटेड बना रहे हैं, हम पूछ सकते हैं कि what is the meaning of the word contagious और फिर हमें क्या करना पड़ेगा कि हमारे को बैकड्रॉप्स में जाके एक नई आंसर की बैकड्रॉप बनानी पड़ेगी, चार ऑप्शंस देते हुए। तो let's say हम यहाँ पर डी अगर करेक्ट आंसर देना चाहते थे disease spreading from one organism to another और फिर हम तीन गलत ऑप्शंस देते हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से हम इसकी भी तीन आ, हम चार ऑप्शंस यहाँ पे दे रहे हैं एक नया बैकड्रॉप क्रिएट कर रहे हैं और इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है डी। तो अब हम यहाँ पे जाके कोड में जाके हम एक और ये नया ऐड करते हैं item to the answer list और हम कह रहे हैं ये है करेक्ट आंसर इज़ डी. और इसको अगर अब मैं फिर चलाता हूँ तो what is the meaning of the word quarantine हमने कहा C strict isolation that's correct. फिर सेकंड क्वेश्चन आ गया what is the meaning of the word pandemic हमने कहा कि बी दैट्स करेक्ट. और फिर आ गया what is the meaning of the word contagious और अब हमारा नेक्स्ट जो वहाँ पे बैकड्रॉप था वो अपने आप ठीक चॉइसेस वाला पिकअप हो गया, हमने कहा डी तो दैट्स करेक्ट और हमारा स्कोर भी बढ़ गया। तो इस तरीके से आप इसमें इस लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस में नए क्वेश्चंस ऐड करते जाएं और बैकड्रॉप में जाके नई नई बैकड्रॉप्स ऐड करते हुए उसमें चार चार ऑप्शन दें और जो भी वहाँ पे राइट आंसर है उसको वापस कोड में जाके फिर आंसर लिस्ट में एक नया आइटम ऐड करके जो भी राइट ऑप्शन है वो वहाँ पे मेंशन कर दें, तब आपका ये जो multiple-choice quiz है ये तैयार हो जाएगा। और इस क्विज में ये क्वेश्चन आंसर कुछ भी हो सकते हैं, चाहे वो बॉलीवुड की सॉन्ग्स के ऊपर या मूवीज़ के ऊपर आप क्विज बनाओ, चाहे आप मैथमेटिक्स पे बनाओ या किसी और एरिया ऑफ इंटरेस्ट पे बनाओ।
जो मैंने दूसरा क्विज आपको शुरू में दिखाया था, उस क्विज में मैंने बेसिकली थोड़ा थोड़ा और चेंजेस करके उसको ज़्यादा थोड़ा इंटरेस्टिंग बना दिया है कि पहले एक बटन आता है, वहाँ से क्विज शुरू होता है और उसमें कुछ म्यूज़िक वगैरह ऐड कर दिया है।
Hello and welcome. Ready to play?
ये क्विज मास्टर की जो कॉस्ट्यूम्स हैं ये चेंज हो रही हैं और डिपेंडिंग अपॉन क्या आंसर है वो
No. That is incorrect.
Again text to speech वगैरह मैंने यहाँ पे डाल दिया है, रिकॉर्ड uh, करके अपनी रिकॉर्ड uh, करके यहाँ पर वो साउंड्स बजा दिए हैं। तो ये जो अगर आप अपने क्विज को फर्दर एनहांस करना चाहते हो तो ये जितनी फंक्शनैलिटी है ये यहाँ पे सब एक्सप्लेन्ड है कि कैसे हो रही है ये स्टार्ट साउंड और जो भी और मैंने इसमें इफ़ेक्ट्स डाले हैं। तो ये क्विज़ मैं शेयर कर रहा हूँ, तो आप अगर अपने क्विज़ को एनहांस करना चाहते हो तो मैंने बेसिक फंक्शनैलिटी समझा दी है और उसके बाद आप इस क्विज़ को देख सकते हो जो मैंने बनाया है और इसकी जो प्रोग्रामिंग देखकर आप अपने क्विज़ को और एनहांस कर सकते हो। तो I hope आप अब सिंपल क्विजेज और मल्टीपल चॉइस टाइप के जो क्विजेज हैं वो बनाना आपको आ गया है।